तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है हमारा that is nothing but can we work and earn money while studying. सबसे ज्यादा जो सवाल एक बच्चे के अंदर आता है, अगर उसका फैमिली कंडीशन, फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छा है, एवरेज से ऊपर है, तो वो कभी नहीं सोचेगा as a student, as a studying candidate, वो कभी सोचेगा नहीं कि उसको अर्न करना है लाइफ में, पैसे कमाना है, वो कभी नहीं सोचेगा। लेकिन कोई अगर ऐसा बच्चा है दसवीं तक का, बारहवीं तक का, या फिर कोई ग्रेजुएशन का बंदा, वो अगर ऐसा सोच रहा है कि यार कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे पास पैसे नहीं बचते, या फिर मेरे को पैसे नहीं मिलते घर से, हमारी फैमिली कंडीशन भी उतनी अच्छी नहीं है, मुझे अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को ना, तो ये जो आपके अंदर सवाल चल रहे हैं ना, उसका जवाब शायद आपको मिलने वाला है इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहली बात जो माइंड में आता है वो आप लोग के लिए ये होगा कि आपका नीड क्या है। सबसे पहले तो आप लोग अपने आप से पूछोगे आज इस वीडियो को देख के कि क्या वाकई में आप लोगों को पैसे की नीड है। देखो पैसा एक ऐसा चीज है, ठीक है, बोलते हैं ना कि दुनिया में कोई भी इंसान से पूछ लो कि तेरे को पैसा चाहिए, वो मना नहीं करेगा। हर इंसान को पैसा चाहिए, क्योंकि हमारा नेचर और हमारा आ, समाज ऐसा बन गया है कि बिना पैसे के कुछ काम नहीं हो सकता। अर्लियर टाइम्स में क्या होता था कि जिसके पास पैसे नहीं होते थे फिर भी लोग के अंदर इतनी करुणा और इतना भावना होता था कि वो लोग एक दूसरे को मदद करके चलते थे। आज के डेट में वो मदद जो है वो है, लेकिन एक टाइप का मदद ऐसा भी है कि लोग दिखाने के लिए करते हैं। बहुत सारे लोग ना दान करते जाके, लेकिन कैमरा पीछे पीछे लेके जाते हैं कि देख मैं दान कर रहा हूं, तो वो वायरल हो जाता है। तो उनका इंटेंशन वही होता है। बहुत सारे ऐसे हमारे देश में अरबपति, करोड़पति और नॉर्मल लोग भी है, ठीक है, जो बिना किसी कैमरे के जाते हैं और चुपचाप दान करके आते हैं, वो भी करोड़ों में, और उनका कभी नाम भी नहीं आता। वो होता है रियल दान। तो हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन बात यह कर रहे हैं कि क्या बिना पैसे के कुछ काम हो सकता है? नहीं हो सकता। तो यार अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आपको पढ़ने के लिए भी पैसा चाहिए, ट्यूशन जा रहे हो उसके लिए भी पैसा चाहिए, आपका अगर कोई पर्सनल ख्वाहिश है, शौक है जिससे आप कोई चीज सीखना चाहते हो, कोई भी चीज है, उसके लिए भी पैसा चाहिए। तो आपको सबसे पहले तो अपने आप से पूछना है क्या वाकई में आपको पैसे चाहिए। और एक चीज बता दूं कि यार ये वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा हो जाए, ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, ठीक है। तो अपने आप से पूछोगे कि क्या आपको वाकई में पैसे चाहिए। अगर आपका जवाब हाँ है तो ठीक है, अगर नहीं है तो यार पैसे का जो वर्ड है ना ये दिमाग से निकाल दो, फिलहाल में तो निकाल दो, क्योंकि अगर आप एक स्टूडेंट हो और आपको कोई नीड नहीं है पैसे का, आपके घर से आपको अच्छे खासे चीजें मिल जाती है, रिसोर्सेस मिल जाती है, आप ट्यूशन जा पा रहे हो, स्कूल जा पा रहे हो, उसके फीस आपके पेरेंट्स भर पा रहे हैं और सब चीज घर में स्टेबल है, तो कोई जरूरत नहीं है आपको पैसे के बारे में सोचने की। आप सिर्फ अपने पढ़ाई पे फोकस करोगे और कुछ नहीं। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे होंगे, मुझे पता है, क्योंकि कुछ बच्चे मुझे मैसेज करते हैं, ठीक है, तो कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको वाकई में शायद नीड होगी, तो वो नीड को कैसे फुलफिल किया जाए या फिर वाकई में वो करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। कड़वा सच है, सुन लेना, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये तो समझ जाएगा कि आपको कि नीड क्या है। मान लो कि कुछ बच्चे ऐसे होंगे कि जिनके पेरेंट्स अर्न नहीं करते होंगे या फिर करते हुए होंगे तो बहुत कम करते होंगे, तो अपने स्कूल के फीस को भी भरने के लिए सक्षम नहीं होंगे। कुछ ऐसे बच्चे हैं जो मुझे मैसेज करते हैं, ठीक है, और मैंने देखा भी है यार, कुछ मेरे आसपास के भी बच्चे हैं, ठीक है। तो अगर ऐसा कंडीशन है तो कहीं ना कहीं वो आपका नीड है, आपको सोचना पड़ेगा, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट ये है, मैं थिंक अबाउट your goal. सबसे पहले तो आपको ये सोचना पड़ेगा कि वाकई में आपको चलो नीड है पैसे की, लेकिन आपका गोल क्या है ये आपको सोचना पड़ेगा। मान लो कि आपको बहुत ज्यादा नीड है पैसे की ताकि आप उससे अपने स्कूल का फीस भर सको, आप अपने क्लासेस का फीस भर सको और बहुत अच्छा एजुकेशन ले सको। और आपका गोल है कि आप एक बहुत अच्छे डॉक्टर बनना चाहते हो, इंजीनियर बनना चाहते हो। तो देखो मैं अगेन बताना चाहूंगा, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है तो उसके लिए पैसे बहुत लगते हैं, ये बहुत कड़वा सच है, पैसे बहुत लगते हैं। बिना किसी पैसे के आप बहुत अच्छे डॉक्टर, बहुत अच्छे इंजीनियर नहीं बन पाओगे, क्योंकि आपको अगर वैसा बनना है तो आपको इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ेगा इन टर्म्स ऑफ एजुकेशन। आज के डेट में एजुकेशन बहुत महंगा है। दो चीज कर सकते हो इसमें, अगर आपको गोल आपका बहुत बड़ा है तो आप एक काम कर सकते हो, बहुत सारे ऐसे छोटी-छोटी चीजें होती है जिससे आप छोटे-छोटे पैसे अर्न कर सकते हो और अपने स्कूल का, अपने क्लासेस का फीस भर सकते हो। वो क्या चीज है मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इसके लिए भी मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। जो लोग को वाकई में नीड है उसकी बात कर रहा हूं, मेहनत करना पड़ेगा और भी बहुत सारी चीजें हैं। और एक और चीज होती है, बहुत सारे लोग उधार लेते हैं, तो वो उधार वाला सिस्टम अगर आपके घर में सब सही है, आपको कोई ताना नहीं मारेगा बाद में, तो वो ठीक है, आप रिलेटिव से उधार ले सकते हो, पढ़ सकते हो, एजुकेशन लोन आता है वो आप ले सकते हो। लेकिन आपको लगता है कि आप खुद से ही कर सकते हो, आपके अंदर वो कैपेबिलिटी है और आपको खुद से ही अपने ड्रीम को जीना है, अपना ही गोल मतलब बोलते हैं ना साकार करना है, तो उस हिसाब से मेहनत कर सकते हो, ठीक है। तो वो मनी जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है, और इसीलिए मैं ऑफ द टॉपिक जाके आज मैं वीडियो बना रहा हूं। आज हम पढ़ाई की बातें ज्यादा नहीं करेंगे, आज हम मनी वाला बात करेंगे, क्योंकि ये भी मुझे लगता है कि इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव है लाइफ का। अब दूसरा चीज ये है कि आपका गोल मान लो कितना भी बड़ा हो, लेकिन उसको साकार करने के लिए पैसे चाहिए, और आपके घर में अगर पैसे नहीं है, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन उतनी अच्छी नहीं है, तो आपको मेहनत करना पड़ेगा। तो सबसे पहले जो एक कड़वी सच्चाई मैं आपको बताना चाहूंगा, पैसे कमाने अगर जो लग जाएगा उसकी बात कर रहा हूं। अगर मान लो कि आप एक स्टूडेंट हो, एक आप स्टूडेंट हो और वो आप पैसे के पीछे भाग रहे हो, स्टूडेंट हो और पैसे के पीछे भाग रहे हो, तो मुझे एक बात बताओ, आपका कॉन्सेंट्रेशन स्टडी में लग पाएगा क्या, ये बताओ मुझे। अब आप बोलोगे कि सर बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो लगाते हैं, तो यस, मेरा भी जवाब यह है कि अगर आप एक अच्छे स्टूडेंट थे, मतलब मान लो आप टॉपर बच्चे थे या फिर टॉपर से थोड़ा कम बच्चे थे, और आपके फाइनेंशियल कंडीशन उतने अच्छे नहीं है, तो आप अच्छे से कंसंट्रेशन शायद अपने पढ़ाई में, स्टडी में नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपके दिमाग में यह भी चल रहा होगा कि आप मुझे पैसे कमाने हैं, अब मुझे अपने फीस कैसे भरनी है। तो मैंने कई सारे ऐसे बच्चों को देखा जिनका पढ़ाई खराब होता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अपना पढ़ाई खराब नहीं होने दोगे, no matter what will be the situation, आप अपना स्टडी कंटिन्यू करोगे, साथ में जो भी वर्किंग आवर्स आप कर रहे हो। अब आप टीनेजर हो, 16 साल, 17, 18 साल के नीचे हो, तो किसी फैक्ट्री में, किसी बड़ी कंपनी में आपको जॉब नहीं मिलने वाला। 18 साल का रूल है हमारे देश का, 18 साल के ऊपर के सिटीजन को जॉब मिलता है, उसके पहले जॉब नहीं मिलता है। अगर आप प्रॉपर कंपनीज में या फिर कुछ ऐसे बोलते हैं ना उसमें जाना होता है तो जॉब नहीं मिलेगा, क्योंकि चाइल्ड लेबर अलाउ नहीं है हमारे इंडिया में। चाइल्ड लेबर 18 साल के नीचे बहुत सारे कंपनीज में बैन है। बैन मतलब क्या, अलाउ ही नहीं, गवर्नमेंट बैन कर देगी आपको, आपको जेल में डाल देगी, आपके पेरेंट्स को जेल में डाल देगी, ऐसा भी चीजें होती है। तो वो बिल्कुल नहीं करना है। तो कड़वी सच्चाई ये है कि आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो सकती है, और आपको लगता है कि यार पढ़ाई डिस्टर्ब करना है तो आप मत जाना किसी जॉब में, आपको अपना सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करना है, आपका जो रास्ता है वो निकल जाएगा। कुछ आइडियाज बताने वाला हूं, क्या निकलेगा वो आइडियाज बताऊंगा, लेकिन पढ़ाई डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। और आपको लगता है कि यस मेरे अंदर वो टैलेंट है कि मैं पढ़ाई के साथ साथ जॉब मैनेज कर सकता हूं, जॉब मतलब कोई भी छोटा मोटा काम जिससे आप छोटे मोटे पैसे कमा सको, वो आप कर सकते हो, तो डेफिनेटली आप उस चीज को करो ताकि यार अपना खुद का एक्सपेंस आप भर सको। अब वो क्या चीजें हैं, एक स्टोरी बताना चाहूंगा। जैसे मैंने बोला बिटर ट्रूथ, एक मेरा फ्रेंड था, ठीक है, काफी साल पहले की बात है ये। तो जब हम इलेवेंथ में थे तो वो बच्चा, बच्चा बोलूंगा मतलब मेरा फ्रेंड ही था। अब वो बच्चे के पास ना उतना बोलते ना फाइनेंशियल कंडीशन था ही नहीं, ठीक है, उसके फादर अर्न नहीं करते थे, उसकी मम्मी हमेशा बीमार होती थी, दो भाई थे, ठीक है। अब वो दो भाई थे ना, उसमें से एक जो बड़ा भाई था, अब दोनों सेम ही स्टैंडर्ड में थे, भले ही एज डिफरेंस था, लेकिन वो बड़े भाई ने अपनी पढ़ाई की सेक्रीफाइस की थी अपने छोटे भाई के लिए और साथ में फैमिली को मैनेज करने के लिए। तो वो हमारा जो कॉलेज होता था दोस्तों, मैं आपको बता दूं, हमारा कॉलेज इलेवन, इलेवन की बात कर रहा हूं, सुबह सात बजे से लेकर बारह बजे तक का कॉलेज होता था। वो सुबह सात बजे हमारे कॉलेज आता था, कॉलेज बारह बजे तक करता था। बारह बजे छूटने के बाद वो सीधा एक कंपनी में जाता था। उसका एज अच्छा था, ग्यारहवीं में खासकर बच्चे जो होते हैं वो सत्रह साल के होते हैं, उसका एज उस टाइम पे नाइनटीन ईयर था, तो he was eligible to work in a factory. तो वो जैसे हमारे कॉलेज से छुटता था, वो हमसे मिलता भी नहीं था। छूटने के बाद सीधा वो रिक्शा पकड़ता था, रिक्शा पकड़ के वो सीधा उस कंपनी चला जाता था जहां पे उसको जॉब करना है। तो वहां पे उसका टाइमिंग था दोपहर के दो बजे से रात को ग्यारह बजे तक। तो वो इंसान दोपहर से दो बजे से लेकर रात को ग्यारह बजे तक एक फैक्ट्री में काम करता था। फैक्ट्री आप इमेजिन कर पा रहे हो, एक स्टूडेंट होके, उन्नीस साल का लड़का होके वो फैक्ट्री में काम करता था। तो आप सोच सकते हो कितनी सिचुएशन अच्छी नहीं रही होगी। और तब जाके उसको कुछ पेमेंट मिलते थे मंथली, तब जाके वो अपना फीस, अपने भाई का फीस और अपनी फैमिली को वो रन कर पाता था। और उसने वो दो साल लगातार किया, तब जाके उसका ग्यारहवीं बारहवीं कंप्लीट हुआ। और उस वजह से बहुत ही अच्छा उसने परफॉर्मेंस दिया, ठीक है। रिजल्ट भी ठीक ठाक है, ऐसा नहीं बोलूंगा कि टॉप मारा उसने, मीडियम लेवल का रिजल्ट आया। फिर उसको और भी ज्यादा मेहनत करना पड़ा, फिर जाके उसका एक इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन हुआ। उसने चार साल इंजीनियरिंग की, ऐसे ही पार्ट टाइम जॉब कर करके फीस भर के इस प्रकार से इंजीनियरिंग की। और आज वो बंदा, ठीक है, वो मेरे एज, मेरे एज का नहीं बोल सकते, मेरे से दो साल सीनियर था, भले ही हमारे साथ बैचमेट था वो, लेकिन आज वो बंदा दुबई में बहुत अच्छे पोजीशन में, मैकेनिकल इंजीनियर की पोजीशन में जॉब कर रहा है and he is earning a very decent amount. तो उसका पूरा जो परिस्थिति था वो बदल गया आज के डेट में। तो ये मैं क्यों बता रहा हूं कि जो बच्चा आप हो, आप में से कई सारे ऐसे बच्चे होंगे ना जो सोच रहे होंगे कि यार मेरी फाइनेंशियल अच्छी नहीं है, क्या मेरी लाइफ में कुछ अच्छा हो सकता है। तो ये it is example, it is a story जो आपको मोटिवेट करेगा कि यार आप भी कर सकते हो, लेकिन हार नहीं मानना है। अपने पढ़ाई के बीच में उस चीज को ऑब्स्टेकल नहीं आने देना है कि पढ़ाई छूट जाए, सिर्फ पैसे के पीछे भागने लग जाते हैं लोग कि पैसे आ रहे पैसे आ रहे, मैं तो मैं ठीक है, मैं तो कमा रहा हूं, मेरे को क्या जरूरत है जॉब कर इसकी पढ़ाई करने की। तो पढ़ाई तो छूटना नहीं चाहिए। अगर आपके मन में पढ़ाई छूटने वाला विचार आ रहा है तो यार उस जॉब को छोड़ दो, उस पैसे कमाने के तरीके को छोड़ दो। आपका पढ़ाई इज वेरी इंपॉर्टेंट। ग्रेजुएशन तक आपको डटे रहना है आपके पढ़ाई में। Education is the only key to success, याद रखना इस चीज को, ठीक है। आपको जैसे बच्चे जिनको कुछ रास्ता चाहिए अगर, तो मैंने कुछ टिप्स लिख के रखे हैं, ये मेरी तरफ से रिकमेंडेबल तो नहीं है लेकिन मेरी तरफ से टिप्स है, इसको आप जरूर से मेहनत करके पहले सीख लो, प्रैक्टिस कर लो और उसके बाद जाके आप इस चीज को अपने लाइफ में लागू करना। सबसे पहला चीज क्या है वो?